नमस्कार, आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम जानेंगे कि बृहस्पति यानी गुरु जब आठवें भाव में किसी भी व्यक्ति कुंडली में स्थित हो तो सामान्य रूप से क्या परिणाम देखने मिलते हैं। यहाँ हम पहली परिस्थिति जिससे हम शुरू करते हैं वह यह है कि गुरु जब आठवें में है पर अच्छा है, अच्छे से पर्याय यह है कि उसके पास बल है, शुभ राशियों में है यानी मित्रवत राशियों में है, उच्च की राशियों में है, स्वग्रही है, अच्छे ग्रहों से उसका संबंध है। और सबसे खास बात कि बृहस्पति को लग्नेश सूर्य चंद्रमा नवे भाव के स्वामी से बल प्राप्ति है। देखिए लग्नेश सूर्य चंद्रमा, ये मैं पहले भी हर बार अपने कई videos में दोहरा चुका हूँ कि लग्नेश सूर्य और चंद्रमा कुंडली का बल तय करते हैं। बाकी ग्रह आपके कितने ही अच्छे क्यों ना हो, अगर ये तीन कमज़ोर हैं तो कुंडली में शक्ति कम होगी, एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स आपको देखने नहीं मिलेंगे, बाकी ग्रह उतना बेहतर फंक्शन नहीं कर पाते। तो पहले आपको ये देखना है कि लग्नेश यानी लग्न का स्वामी सूर्य और चंद्रमा अगर ये कुंडली में अच्छी स्थिति में है और नवम भाव नवे भाव का स्वामी, सिर्फ जब हम गुरु को देखते हैं तो नवे भाव नवे भाव के स्वामी को जरूर देखना होता है, क्योंकि गुरु और नवा भाव दोनों धर्म, भाग्य, ज्ञान, शिक्षा, इन सब के कारक होते हैं। तो बृहस्पति के लिए विशेषकर, बाकी ग्रहों के लिए इतना नहीं महत्वपूर्ण है, पर गुरु को देखने के लिए नवे भाव की परिस्थिति आवश्यक है। तो अगर कुंडली में लग्नेश सूर्य चंद्रमा नवे भाव या नवे भाव के स्वामी ये जितने ही अच्छे होंगे तो यहाँ पे गुरु आठवें भाव में शुभ माना जाएगा और उसके पास काफ़ी क्षमता होगी अच्छे परिणाम जीवन में देने की। पर एक बात यहाँ पे गौर करें, वो यह है कि आठवां भाव एक दुस्थान है, अच्छा भाव नहीं मानते। इसमें जो भी ग्रह बैठते हैं, सिर्फ गुरु ही नहीं, उनके पास एक नकारात्मक पक्ष भी जाता है और इसलिए कोई भी ग्रह जो अष्टम में है उसको बहुत हमें बारीकी से देखना चाहिए, क्लोजली एनालाइज करना चाहिए, क्योंकि उनके पास मेलेफिसेंस होता है, नकारात्मकता होती है, अशुभता होती है और कोई भी परेशानियां, समस्याएं या किसी भी तरीके के जो नकारात्मक परिणाम हैं देने की ताकत होती है। तो यहाँ पे हम उसके पक्ष के बारे में भी बात करेंगे, अगर गुरु कमजोर हो तो क्या होगा। पर पहले अच्छे पक्षों की बात करते हैं कि if Jupiter is good and strong and lagna lord sun and moon ninth house and ninth lord are well placed, they support Jupiter. सबसे पहली जो बात यहाँ पे देखने मिलती है वो ये है कि आठवां भाव परिवर्तनों का होता है, ट्रांसफॉर्मेशन, बदलाव का होता है। तो गुरु जब आठवें में हो तो गुरु हमारे भीतर का क्या है? गुरु है बिलीफ सिस्टम, जो हमारी सोच है, विचारधारा है, जो हमारी दुनिया को देखने का नजरिया है। हर व्यक्ति का अपना अपना एक परसेप्शन होता है, वो Jupiter है, बृहस्पति ही उसका निर्माण करता है। तो यहाँ पे एक बात जो खास तौर से गुरु के आठवें भाव में होने पर देखने मिलती है वो ये है कि वो आपकी ज़िंदगी में एक ना एक उम्र पर खास तौर से वह ऐसी परिस्थिति पे आपको लेके आएगा जहां पे आपके जो भी आज तक के जितनी भी मान्यताएं थीं, जो विचारधारा थी, जो सोच आप रखते थे, जिस तरीके का दुनिया को देखने का नज़रिया आपका था, उन सब के ऊपर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा देता है कि आज तक आपने ज़िंदगी को जो समझा, अपने आप को जो जाना, दुनिया को देखने का नज़रिया जो अपनाया, क्या वही सत्य है या उसके अलावा भी अन्य चीज़ें हैं जहाँ पे हम काफ़ी देख नहीं पाए। तो बृहस्पति आठवें भाव में जब अच्छा हो तो यहाँ पे एक सकारात्मक बदलाव, पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन और चेंज पैदा करता है। किसमें? व्यक्ति की मान्यताओं में, धारणाओं में, विचारधाराओं में, सोच में और दुनिया को देखने के नजरिए में। तो it gives positive transformation and change in one's belief system, ideology and perception towards the world. और ये क्या बनाता है? व्यक्ति को पहले से ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड, यानी कि आपकी आपकी जो सोच थी अगर वो पहले थोड़ी संकुचित थी तो आपकी सोच के नज़रिए को फैलाएगा, बढ़ाएगा, दिखाएगा भाई कि आप जहाँ तक आपकी कुछ परसेप्शंस थे उसमें आपकी गलतियां भी हैं, उनको देखें और अपनी सोच का विस्तार करें। पहले से बेहतर, पहले से ज्ञानी, पहले से समझदार, पहले से और एक ब्रॉड खुली सोच का व्यक्ति बनाने की कोशिश करता है। और ये बहुत अच्छा पक्ष है गुरु का। पर देखें, आठवां भाव कोई भी चीज़ आसानी से नहीं देता है, यानी कि वो आपको कोई ना कोई ऐसी परिस्थितियां कुछ भी हो सकती हैं, पर वो कोई ना कोई ऐसे इवेंट्स, लाइफ इंसिडेंट्स, एक्सपीरियंसेस के द्वारा ट्रिगर होती हैं जो आपको प्रेरित करते हैं, नहीं तो फोर्स करते हैं, या तो मोटिवेट करेगा नहीं तो जबरदस्ती फोर्स करेगा कि अपने आप को क्लोजली सेल्फ इंट्रोस्पेक्ट करें, अंतर अवलोकन में जाएं और अपने भीतर की जो हमने बातें कही, आइडियोलॉजी, बिलीफ सिस्टम, परसेप्शन, इनको मॉनिटर करके देखें कि इसमें और क्या कमी है और इसको कैसे हम बेहतर व्यक्ति और बने। ये अच्छे गुरु के आठवें भाव में लक्षण है और ये निश्चित है कि आठवें में होगा ही होगा। अब वो कैसा बैठा है वो उसके ऊपर निर्भर करता है कि चेंज अगर अच्छा है, जैसे हम अच्छे गुरु की बात कर रहे हैं, तो वो पॉजिटिव चेंज देता है। अगर गुरु कमजोर होगा तो निगेटिव चेंज देगा, उसके बारे में अभी थोड़ी देर में बात होगी। तो पहला क्या हो गया कि gives positive transformation through life incidents and expands your thinking, gives wisdom and gives good perception towards the truth. ये व्यक्ति को समझाता है कि दुनिया जो है आपके अकेले नजरिए से नहीं चलती है। और हो सकता है आपका नजरिया सत्य हो, पर सत्य अनंत है, इनफाइनाइट है, truth is infinite and you can not capture it. तो आपके देखने का नजरिया सिर्फ एक पक्ष दिखा रहा है सत्य का, पूरा सत्य नहीं दिखा रहा। तो वो जो समझ है ना, वो बृहस्पति ही देता है। आठवें भाव में होगा, अच्छा होगा तो ये देगा। दूसरा क्या होता है, एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस पैदा कराता है, यानी कि खासतौर से जितने आध्यात्मिक योग होंगे, यानी शनि, गुरु, शनि, केतु, चंद्रमा और आठवें बारहवें भाव, इनके स्वामियों के साथ अगर उसे रिलेशन है तो और ज़्यादा होगा। तो इसमें यह बात रहती कि एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस, यानी कि एक वक्त पे जीवन में ऐसी परिस्थिति पैदा करता है जिसमें व्यक्ति अपनी, अपने अस्तित्व को प्रश्न करता है कि मेरा कोई अस्तित्व है भी कि हम बस ये जीवन काटने के लिए पैदा हुए हैं, कि बस पैदा हुए, जन्म लिया, एक पढ़ाई लिखाई करी, करियर बनाया, शादी ब्याह करा, परिवार बसाया, बस संसारिक जीवन ही एक टास्क बेस्ड तरीके से निपटाते जाना है, मृत्यु को प्राप्त हो जाना है, या इसके अलावा भी जीवन का कोई सार है, कोई उसके भीतर अर्थ है। तो ये जो एक सोच है, ज़्यादातर लोग बस ऐसे ही एक ऑटोमेटिक फैशन में अपनी पूरी ज़िंदगी काट देते हैं।
पर गुरु अगर आठवें में अच्छा है तो आप व्यक्ति को झकझोरता है कि जो तुम एक, एक प्री डिटर्मिन्ड फैशन में लाइफ जी रहे हो, क्या इसके अलावा भी कुछ है या फिर यही आपके जीवन का एकमात्र अर्थ है। तो बृहस्पति इसे कहते हैं एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस जनरेट करता है। और उसका कारण क्या होता है कि वो प्रेरित कर रहा है कि भाई सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन की ओर जाएं, आध्यात्म की ओर जाएं, सेल्फ इंक्वायरी की ओर जाएं, और मटीरियल लाइफ से आप अकम्प्लिशमेंट्स तो डेराइव कर सकते हैं बट सेटिस्फैक्शन और कंटेंटमेंट नहीं डेराइव कर सकते। तो भौतिक जीवन में आप कितने ही संपन्न हो, कितने ही कामयाब क्यों ना हो, पर अंततः आंतरिक संतुष्टि और पूर्ति वो तभी प्राप्त होगी जब व्यक्ति अपने आप से स्वयं से जुड़ता है, आत्मा, आत्मा का दर्शन की बात होती है। तो वो आध्यात्म से जब तक नहीं जुड़ेंगे तब तक आप उससे अछूते रहेंगे। तो ये गुरु यहाँ पे पैदा करता है। इसके अलावा जैसा मैंने कहा, ये जितने भी चेंजेस हैं, ट्रांसफॉर्मेशन है, ये ट्रिगर होते हैं कोई भी इंपॉर्टेंट लाइफ इंसिडेंट से। वो कुछ भी हो सकते हैं, वो करियर को लेके हो सकते हैं, कोई नियर डेथ एक्सपीरियंसेस हो सकते हैं, हेल्थ को लेके हो सकते हैं, किसी परिवार के निजी कोई बहुत करीबी व्यक्ति गुजर जाने की वजह से हो सकते हैं, कोई बहुत बड़ा फाइनेंशियल डिस्ट्रेस से हो सकते हैं, कुछ भी, एनी इंसिडेंट पॉसिबल। वो वेरी करेगा कुंडली टू कुंडली, बट वो ऐसी परिस्थिति में ज़रूर डालता है जहाँ पे इनस्टेबिलिटी है, अनसर्टेनिटी है, आपके भीतर आपको एहसास कराता है कि ज़िंदगी में आप कितने वल्नरेबल हैं, मतलब आपकी माया के आगे, प्रकृति के आगे आपकी बहुत ज़्यादा चीज़ें हाथ में नहीं है। तो it makes you realise your own powerlessness. और सूर्य अगर आठवें या बारहवें में होगा तो ये और ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे ये बात रहती है कि फिर भी उसका जो मोटिव था वो यही है, to force motivate person towards spiritual life. But what I am mentioning here is कि आपने ये ध्यान रखना है कि ये कहीं ना कहीं गुरु इस तरीके के अगर घटनाक्रम पैदा कर रहा है तो समझ जाएं उसके, आ, उसके जो परिणाम है वो आपको मोटिवेट करते हैं कि थोड़ा अध्यात्म से जुड़ें। अन्यथा क्या होता है, जब कमज़ोर होता है तो अभी बात करूंगा उसके बारे में विस्तार से, बट लोग फिर जो है मीनिंगलेसनेस में जाते हैं, डिप्रेशन एंग्जाइटी में जाते हैं, जीवन पर्यंत बस दवाओं पे जिंदा रहते हैं, मानसिक रोगी बनकर। तो वो जो बात रहती है उसमें वो पहचान नहीं पाते कि ये आ, आ, हो क्यों रहा है, ये हो रहा है क्योंकि ग्रह उस दिशा में प्रेरित करना चाह, जाने देना चाहता है कि आध्यात्म की ओर बढ़ो, बट आपका कोई रुझान है नहीं। अगर आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है, आपका इंटरेस्ट है कि नहीं मुझे तो माया से ही डराइव करनी सारी हैप्पीनेस, तो फिर वो गुरु आपको कुछ नहीं देगा। मटीरियल लाइफ में जो है अकम्प्लिशमेंट्स हो जाने के बावजूद भी you will feel inner emptiness, अंदरूनी अधूरेपन का भाव जिंदगी भर खाता है, उन्माद, विषाद, हताशा, निराशा, ये सब बनी रहती है, कुंठा में जीवन बीतता है।
तो ये गुरु का आठवें में एक पक्ष है। इसके अलावा अब जैसा मैंने कहा, जितने व्यक्ति के जीवन में खास तौर से कुंडली में सॉरी अच्छे आध्यात्मिक योग है, मतलब शनि, गुरु, केतु, नवम भाव, लग्नेश, धर्म त्रिकोण, ये सब अच्छे हैं, सूर्य चंद्र वगैरह, और इन्होंने आपस में संबंध बढ़िया बनाए, नवांश में अच्छे योग आते हैं। तो ये अगर आध्यात्मिक योग है, जितने बलशाली आध्यात्मिक योग होंगे उतना ज़्यादा ये आध्यात्मिक प्रगति के लिए बड़ी श्रेष्ठतम परिस्थिति मानी गई है। यहाँ पे ये व्यक्ति को क्या बनाता है, एग्जिस्टेंशियली अवेयर, सेल्फ अवेयर। आप अपने आप को अवलोकन करके you introspect yourself and also you become aware that who am I in a real sense. क्या मैं ये एक प्राणी मात्र हूँ या इसके अतिरिक्त भी मेरा एक अस्तित्व है, जिसे हम ब्रह्म महात्मा कहते हैं। क्या ईश्वर का कोई असली स्वरूप है या ये सब मिथ्या भरी बातें हैं? क्या ये भौतिक जीवन या भौतिक जगत ही अंतिम उद्देश्य या अखंड सत्य है या इसके परे भी कोई सत्यता है? ये जो प्रश्न है ये पैदा भी होते हैं, इनके उत्तर भी मिलते हैं और व्यक्ति को ये और बेहतर क्या देता है, आत्मज्ञान प्रदान करता है। बहुत श्रेष्ठतम स्थिति है आध्यात्मिक जीवन में प्रगति के लिए। दूसरा, ये व्यक्ति को और ज़्यादा सेल्फ एक्सेप्टिंग बनाता है। तो आप जीवन में अपनी वल्नरेबिलिटी को स्वीकारते हैं कि हाँ, एक होता है ज़बरदस्ती का ईगो कि नहीं नहीं मैं अपने हाथ में सारी चीज़ें हम सब कर लेंगे। तो गुरु यहाँ पे आपको, गुरु और सूर्य आपको एहसास कराएंगे कि बहुत ज़्यादा जो है हर बार ये ना सोचें, आपके चीज़ कुछ कर्म आपके हाथ में थे, बहुत हद तक आपके हाथ में कुछ है नहीं। तो realise your one's limitations, because अगर लिमिटेशन नहीं पहचानोगे तो कभी भी जो है व्यक्ति आगे नहीं बढ़ सकता। एक होता है, एक होता है अननेसेसरी बूस्ट टू ऑप्टिमिज्म, वो भी खतरनाक है कि हम व्यक्ति की क्षमताओं को आकलित किया बना ही बोले कि नहीं भाई आप कर लेंगे, आप कर सकते हैं, आप के अंदर बस जज्बा होना चाहिए। भाई कला भी होनी चाहिए, स्किल सेट भी होना चाहिए। कोई व्यक्ति अगर चाहता है कि मैं गायक बनूं, आवाज़ ही अच्छी नहीं है, तो तुम कितनी कोशिश कर लो नहीं बन सकते। तो बात यह रहती है कि पहले जो व्यक्ति अपनी क्षमताओं को जानता है वो ही अपने जीवन में कामयाब हो पाता है, क्योंकि उसे पता है कि मेरे पास ये स्किल सेट है, ये मैं कर सकता हूँ, ये नहीं कर सकता हूँ, तो जो मुझे अच्छे तरीके से आता उसे मैं आगे बढ़ूंगा तो निश्चय ही कामयाबी सफलता मुझे प्राप्त होगी। तो यहाँ पे गुरु वो रियलाइजेशन भी देता है। हाँ, इसके अतिरिक्त क्या देता है व्यक्ति को, जैसे मैंने कहा एंड्योरिंग बनाता है, इंट्यूटिव बनाता है। एंड्योरिंग इन द सेंस कि आप मेहनत से जो है परिस्थितियों से भागते नहीं हैं, कैसी भी जीवन में उतार चढ़ाव पैदा हो, परिवर्तन पैदा हो, व्यक्ति डट के उनका सामना करता है, स्वीकार करता है और उनको ओवरकम करता है। दूसरा, ये व्यक्ति के भीतर इंट्यूशन देते हैं। इंट्यूशन यानी पूर्वा पूर्वानुमान, अंतर्मन की आवाज़ जिसे हम कहते हैं वह। और एक जैसा मैंने कहा, समय के साथ मैच्योर बनाता है, लेस जजमेंटल। ये नहीं कि आप हर अपनी लोगों के प्रति आपने एक बायस और जजमेंट बना के रखा है। ज़्यादातर लोग ऐसा करते हैं, they are very judgmental and prejudiced, पूर्व धारणा बना के बैठ जाते हैं कि नहीं हम जानते नहीं सामने वाले को, फिर भी हमने एक ओपिनियन बना ली। तो ये खराब गुरु के लक्षण है, अच्छे गुरु के लक्षण नहीं होते हैं। अच्छा गुरु हमेशा एनालाइज करता है कि नहीं हर व्यक्ति एक उसकी, क्योंकि हम उसकी जीवन को नहीं जानते, बस जज कर रहे हैं। We don't know how what his back story is, हमें नहीं पता कि वो किस तरीके के जीवन से उठ करके आया है, क्या उसने देखा है, क्या नहीं देखा है, क्या संघर्ष करा है, क्या नहीं करा है, बस हम अपनी एक धारणा बना लेते हैं। ये खराब गुरु करता है। तो अगर गुरु शुभ है तो वो यहाँ ये नहीं करेगा। गुरु हमेशा आठवें भाव में सेल्फ अवेयरनेस और दूसरों के प्रति कंपैशन दोनों देता है कि भाई हम जजमेंटल ना हो, प्रेजुडाइज ना हो, दूसरों के प्रति एक्सेप्टिंग हो, ये भी एक अच्छा पक्ष है। इसके अलावा विलिंगनेस टू इंप्रूव, व्यक्ति के भीतर एक, और ये बहुत कम होता है क्योंकि ज़्यादातर लोग अपनी कमियों को छुपा करके या इग्नोर करके जीते हैं, पर बृहस्पति अगर अष्टम में अच्छा है तो वो आपके भीतर आपकी कमियों को उजागर करेगा और आपको मोटिवेट भी करेगा कि इसमें कहीं ना कहीं सुधार की जरूरत है, आप इसे सुधार करिए। तो विलिंगनेस टू इंप्रूव तभी एक व्यक्ति को क्या बनाता है, more mature and more improved individual. इसके अलावा ये व्यक्ति के भीतर विनम्रता देता है और कृतज्ञता का भाव देता है, gratefulness, gratefulness towards God, gratefulness towards people जिन्होंने आपकी जीवन में सहायता की, ये सारी चीज़ें तो ये अच्छे गुरु के लक्षण हैं। और आठवें भाव से जो जुड़े हुए क्षेत्र होते हैं, गुरु ज्ञान का ग्रह है तो ज्योतिष, योग, आध्यात्म, गुप्त विद्याएं, दर्शन शास्त्र, तंत्र, कोई भी चिकित्सा, हाँ, ये साधना, वैराग्य, आत्मज्ञान, आत्मबोध, हाँ, इन समाधि, ध्यान, तपस्या, इन सब के लिए बड़ा अच्छा माना जाता है। और ये व्यक्ति को ज्ञान के प्रति बहुत जिज्ञासु पैदा बनाता है कि आप you are curious towards knowledge. Self introspective तो मैंने आपको बताया ही। और एक और चीज़ देता है गुरु, एकांत पैदा करता है नेचुरली। अगर गुरु अशुभ है तो ये व्यक्ति को एकांत में एक पसंदगी देता है, डीप थिंकिंग देता है, इमोशनली या इंटेलेक्चुअली थोड़ा, सॉरी सोशली रिजर्व्ड बनाता है, रिजर्व्ड बनाता है। और इंसाइट यानी आपके भीतर सोचने, गहरी सोच रखने की क्षमता और उससे कोई आइडिया जनरेशन, इंसाइट डेवलप करने की क्षमता देता है। दूसरा ये आ, मृत्यु का जो भय है या चीज़ों के छूट जाने का भय है उसे भी खत्म करता है। ये बहुत ही शुभ स्थिति है गुरु और केतु की। अगर ये खराब होंगे तो आपके भीतर उतना ही भय भर देंगे, और अगर ये अच्छे होंगे तो क्या देगा गुरु, मतलब ज्ञान। अब ज्ञान अगर आए कि नहीं, चीज़ें जो है अंततः अगर हमें मालूम है कि हम कौन हैं और अखंड सत्य क्या है, तो you are not going to be fearful of the death and losing things. ये अच्छे गुरु के लक्षण है, नो डाउट ये कम देखने मिलते हैं, पर आठवें भाव में पॉसिबिलिटी इसलिए आपको बताया। इसके अलावा बृहस्पति यहाँ पे देखिए, कोई भी व्यक्ति जिस, मान लो वो गुरु जिस भी भाव का स्वामी है, उससे संबंधित जो व्यक्ति है, तो मान लीजिए अगर नवे भाव है तो नवे भाव में हम शिक्षक, गुरु, पिता सब देखते हैं। पांचवा भाव तो पांचवा भाव संतान का हो गया है, तीसरा भाव तो भाई बहनों का हो गया, सातवां भाव तो पत्नी का हो गया या पति का हो गया। तो जो भी जिस भाव का भी स्वामी है उससे रिलेटेड जो रिश्ता है वो आपके जीवन में एज अ गाइड एक्ट करता है कि वो आपको मार्गदर्शन दे। आपके कठिन समय में जब आप कंफ्यूज्ड हैं, परेशान हैं या कोई आपको एक डायरेक्शन की आवश्यकता है, तो वो आपके जीवन में आपको कहीं ना कहीं एक आ, किसी न किसी फॉर्म में एज अ गाइड मदद करता है, राह दिखाता है, सहायता करता है। तो ये भी एक अच्छा पक्ष है। इसके अलावा ये व्यक्ति के जीवन में देखिए अस्थिरता होती है, कहीं ना कहीं संघर्ष होता है, असमंजस होता है, तो कंफ्यूजन, इनस्टेबिलिटी, डिफिकल्टी, स्ट्रगल्स ये सब कहीं ना कहीं होते हैं, अप्स एंड डाउन्स होते हैं। बट अल्टीमेटली ये व्यक्ति को सहायता करता है कि अपने ज्ञान, अपने धैर्य और अपने जो अभी तक के अनुभव से आपने चीज़ें सीखी हैं उनकी सहायता से उनको ओवरकम करें। हाँ, तो ये बहुत अच्छा पक्ष है। दूसरा, sudden rise of luck and change of luck, ये भी देता है, क्योंकि गुरु भाग्य का ग्रह, अगर अच्छा है तो भाग्य में उन्नति देगा, सडन राइज। तो आप ऐसा परिस्थिति जब चारों ओर से आपको जो है हताशा नजर आती है कि अब होपलेसनेस है, तो कहीं ना कहीं से रास्ते बनते हैं और फाइनली चीज़ें होने लग जाती हैं। तो ये शुभ होगा तब, अन्यथा नहीं। इसके अलावा चौथे भाव पे गुरु की दृष्टि होती है, तो चौथे भाव से क्या देता है, अगर मेंटल पीस जिसको कहते हैं, चौथा भाव है सुख, तो गुरु की दृष्टि चौथे पे जाएगी तो क्या है, व्यक्ति के भीतर अगर वह एक self acceptance and acceptance towards reality आती है तो ऑब्वियसली है कि वो मेंटल पीस मतलब मानसिक शांति और सुख की अनुभूति भी प्रदान करेगा। तो ये बट एक और चीज़ रहती है कि ये परिवार है जो आपका, उससे डिटैच करता है, घर से डिटैच करता है। मतलब जहाँ जो आपका घर है, जो आपका फैमिली होम है या नेटिव प्लेस है या परिवार के लोग हैं, उनसे कहीं ना कहीं एक डिटैचमेंट का एलिमेंट देगा, वो उसका नेचर है। इसके अलावा कई ऐसे क्षेत्र हैं जिनके लिए शुभ माना जाता है, जैसे हेल्थ केयर, लाइफ साइंस, चिकित्सा के जितने क्षेत्र हैं, life science, biology, health care, fitness, nutrition, सब ये सब बढ़िया है। फिर इसके बाद जैसे मैंने कहा ज्योतिष, गुप्त विद्याएं, फिलोसफी, दर्शन शास्त्र, धर्म, रिलीजन, फिर इसके बाद tax, economics, insurance, operations management, strategy management, research development, invention related jobs या वर्क प्रोफाइल्स, लॉ, कानून के लिए, ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, एनवायरनमेंट साइंस के लिए, ये सब बड़े अच्छे एरियाज हैं जिनमें गुरु बहुत शुभ परिणाम दे सकता है। ऐसे योग कुंडली में बनने चाहिए। तो अब बात करते हैं कि गुरु जब आठवें में है पर कमजोर हो जाए, कमजोर होने का अर्थ है कि वो नीच का है, नीच भंग नहीं बना रहा है, लग्नेश सूर्य चंद्रमा और नवम भाव के स्वामी शुभ स्थिति में नहीं बैठे हैं, ये भी पीड़ित हो गए या कुपित हो गए, दोष बना के रख दिए।
फिर गुरु पाप कर्तरी में फंस गया, खराब राशियों में बैठकर वक्री हो गया, मृत्यु भाग में चला गया, नवांश में अच्छी स्थिति नहीं है, जिस ग्रह की राशि में बैठा उसकी कुंडली में अच्छे योग नहीं है, अच्छी स्थिति नहीं है, तो यहाँ पे गुरु जो है वह अच्छे परिणाम नहीं दे पाएगा। और जितने यहाँ पे पॉइंट्स मैंने बोले, बाकी ग्रह जितना वीक पड़ेंगे उतना गुरु के पास नेगेटिव रिजल्ट देने की ताकत बढ़ेगी। और जितना उसका रिलेशन छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी के साथ है, मंगल शनि राहु केतु के साथ है और मेलेफिक है, अच्छा नहीं है, पीड़ित हो चुका है, तो उतने ही जो है नकारात्मक पक्ष बढ़ा बढ़ाता जाएगा। और जितने पॉइंट्स की बात करता हूँ इसको आप ज्ञान की तरह लीजिए, जानकारी की तरह लीजिए, बाकी चीज़ों को पहले एनालाइज करें, ग्रह कैसे बैठे, टोटल कुंडली देखें, फिर किसी निष्कर्ष पे आए। तब तक के लिए जानकारी की तरह इसको ट्रीट करें। तो पहला यह रहता है कि अगर गुरु कमजोर होकर बैठा तो आठवें भाव में क्या करेगा, डिसीजन मेकिंग खा जाता है, निर्णायक क्षमता बहुत पुअर होती है, और चंद्र बुध अगर कमजोर पड़े तो यह और ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि आप जो है कंफ्यूजन बहुत होता है, डिसीजन ले नहीं पाते, लेते हैं तो गलत लेते हैं जिससे बाद में नुकसान होता है। इसके अलावा या तो व्यक्ति बहुत जल्दीबाजी में फैसला लेगा और दूसरों के बहकावे में आसानी से आके फैसला लेगा, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल ढेला भर नहीं करेंगे और बाद में नुकसान उठाएंगे। पर या, या फिर जो मैंने कहा रिग्रेट होता है आपको, पछतावा, या फिर विपरीत बुद्धि हो जाती है। विपरीत बुद्धि की कोई कितना ही समझा ले आपको समझ ही नहीं आता। विनाश काल है विपरीत बुद्धि जिसे कहते हैं कि व्यक्ति अपने पैर खुद कुल्हाड़ी मारता है। दुनिया भर के आपको अच्छे सलाहकार आपके सामने क्यों ना हो, घर परिवार में कोई सही राय क्यों ना दे दे, बट आपको अपने उनके चीज़ें कभी दिमाग में घुसती ही नहीं है। तो ये जो पॉइंट है, विपरीत बुद्धि चल रही होती है। इसके अलावा या फिर दूसरा पॉइंट एक और होता है कि ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा एक कपटी बुद्धि पैदा कर सकता है। तो इसमें बुध और राहु का प्रभाव जितना नकारात्मक होगा उतना अधिक होगा, शनि बुध राहु। तो ये दिखाते हैं कि धूर्तता, स्वार्थपरता, विश्वासघाती प्रवृत्ति, कृतघ्नता का भाव, अनग्रेटफुल, इनग्रेटिट्यूड जिसको कहते हैं नेचर, ये सारे प्रवृत्तियां बढ़ा देता है। झूठ, मैनिपुलेशन, लाइज मैनिपुलेशन ये दिखाता है। करप्शन, किसी भी तरीके का जो है हम अपने स्वार्थों को सिद्ध करने के लिए दूसरों का इस्तेमाल करें, जैसे तैसे सही अपना फ़ायदा निकालें, ये खराब गुरु के लक्षण है। इसके अलावा दोषारोपण की आदत, बहानेबाजी की आदत, अपनी जिम्मेदारी व्यक्ति नहीं लेते, अपनी गलतियों को नहीं स्वीकारते। जो हमने कहा अच्छे गुरु क्या करता था, कैपेसिटी टू सेल्फ इंप्रूव, यहाँ यहाँ सेल्फ डिनायल होता है, नो कैपेसिटी टू इंप्रूव, कुछ इंप्रूवमेंट नहीं, जैसे हो वैसे और बदतर हो जाएंगे। दूसरा यहाँ रहता है कि no accountability, no responsible behaviour, no duty, no commitment. कोई भी काम शुरू करते हैं अधूरा छोड़ देते हैं, बहानेबाजी आती, सौ तरीके के उसमें ब्लेम्स आ जाएंगे कि नहीं इस वजह से, इस व्यक्ति, इस फलानी सिचुएशन की वजह से हम नहीं कर पाए। दूसरा डिनायल की आदत जो मैंने कही कि हमेशा आप अपने आप को बचाते हैं कि नहीं मढ़ दो किसी परिस्थिति पे, अपने आप को एनालाइज ना करें, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन ज़ीरो होता है। इसके अलावा ये व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा जजमेंटल बना सकता है कि नहीं, आपको लगता है जो मेरा नज़रिया है, जो जो भी है वो संकुचित ही होगा, लिमिटेड नैरो वर्ल्ड व्यू होगा, वो भी गलत सलत, बट उसमें ही आपको लगता है this is the best way, my way is the best way, तो it makes person quite judgmental, biased and prejudice. पूर्व धारणा बना के आप जल्दी दूसरों के लिए ओपिनियन जनरेट करने लगते हैं। दूसरा, ये व्यक्ति के भीतर कट्टरवादी मानसिकता दे सकता है किसी भी विचारधारा को लेके, धर्म को लेके। शैलो ईगो होता है, ईगो यानी जो आपका अहम है, हर चीज़ अपने व्यक्ति छोटी छोटी बातें अपने अहम पे ले लेता है, भले ही उसके लिए कही नहीं गई हो। सूर्य वगैरह कमज़ोर होंगे तो और ज़्यादा होगा। तो आपको किसी ने कुछ आपके लिए डायरेक्ट वे में कुछ कहा भी नहीं, फिर भी आप उसको जो है रिलेट करते हैं, नहीं मेरे लिए ऐसा कहा है। ईजिली जिनका ईगो हर्ट होने लगता है छोटी छोटी बातों पे, वो कमज़ोर गुरु के लक्षण है। इसके अलावा हिपोक्रेसी भयंकर होती है, पाखंड और ढोंग जिसे कहते हैं, वो यहाँ पे बहुत होता है। आप दुनिया को पाठ पढ़ाएंगे ऐसे जो है, इतने आप कितने संस्कारी हैं या कितने नियम कायदों का पालन करना चाहिए, कैसा धर्म होना चाहिए, कैसे आचरण होने चाहिए, धेला भर नहीं फॉलो करते खुद भी, तो ये जो है खराब गुरु। इसके अलावा मीनिंगलेसनेस पैदा करता है, जीवन में कुछ भी प्राप्त हो जाए, कितने ही कामयाब हो जाओ, उसमें कभी भी संतुष्टि नहीं मिलेगी, सुख नहीं मिलेगा, पूर्ति नहीं मिलेगी, कंप्लीशन नहीं होता, पीस नहीं होता और मीनिंग नहीं होता। नाइलिस्टिक बनाता है। पर अब जो पॉइंट अब यहाँ रेज करते हैं वो ये है कि अच्छा गुरु जो हमने बात कही थी वो आपके भीतर एक सकारात्मक परिवर्तन देता है, पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन, जो आपको पहले से ज़्यादा वयस्क, पहले से ज़्यादा मैच्योर, पहले से ज़्यादा इंटेलिजेंट, पहले से ज़्यादा वाइज इंडिविजुअल के फॉर्म में प्रेजेंट कर रहा है, बना रहा है। निगेटिव गुरु करेगा उल्टा करेगा, ट्रांसफॉर्मेशन तो आएगा बट निगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन। निगेटिव यानी आप पहले से ज़्यादा और व्यक्ति बिटर, एरोगेंट, रिजेंटफुल ये हो जाता है, यानी आप पहले से ज़्यादा और जो है कड़वाहट भरे हुए, जिद्दीपन भरे हुए, अहंकार, छिछले अहंकार भरे हुए व्यक्ति बन जाते हैं, कुंठा से भरे हुए व्यक्ति बन जाते हैं, जो दूसरों में सिर्फ कमियां ढूंढता है, अपने आप को नहीं सुधारता। ये निगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन। और बाकी लोग आपसे दूर होते चले जाते हैं। जो भी अच्छे लोग होंगे, company, good companies will never be staying with you if Jupiter is bad in eighth house. Next point आता है, ये शिक्षा को खराब कर सकता है, क्योंकि गुरु ज्ञान का ग्रह है। तो या तो आप ज्ञान का गलत इस्तेमाल करेंगे कि जो भी ज्ञान, बुद्धि, शिक्षा प्राप्त हुई जिंदगी में वो कभी सही दिशा में नहीं चलानी है, ऊट पटांग उल जलूल चीज़ों को करने में चलानी है, या फिर शिक्षा पूरी ही नहीं हो पाती, आ, या शिक्षा में बहुत बाधाएं आती हैं, या लर्निंग डिसेबिलिटीज़ हो होने के योग हो सकते हैं। ये जेनेटिक प्रॉब्लम्स भी दे सकता है। कुंडली टू कुंडली वेरी करेगा, सारे पॉइंट्स आपको बता बता रहे हैं। इसके अलावा या तो ये बहुत जड़ बुद्धि बना देता है, कुछ समझ में ही नहीं आता, सीखने समझने की क्षमता कमज़ोर आती है, मेमोरी कमज़ोर हो जाती है, आ, या पढ़ाई लिखाई में मन ही नहीं लगता बिल्कुल भी, कि बिल्कुल कोई इच्छा ही नहीं है कि भाई हमें कोई लेना ही देना नहीं शिक्षा विक्षा से। इसके अलावा हर समय व्यक्ति, क्योंकि गुरु दूसरे भाव पर दृष्टि देगा, दूसरा भाव पैसे का होता है, तो शॉर्टकट्स ढूंढते हैं पैसा कमाने के लिए कि बस जैसे तैसे पूरा हो जाए, मिल जाए, बस कहीं से पैसा मिल जाए, हमें नहीं मतलब कि वो सही तरीके से आ रहा है गलत तरीके से आ रहा है, वह मिल जाना चाहिए। वो धोखाधड़ी चोरी चकारी करके आए कोई दिक्कत नहीं, बस आना चाहिए। तो ये खराब गुरु के लक्षण है। शनि राहु बुध वगैरह खराब करेंगे तो और ज़्यादा होगा ये। इसके अलावा इससे हम हर तरीके का भ्रष्टाचार, गैरकानूनी, अवैध और आपराधिक गतिविधियां देख सकते हैं, हर प्रकार की देख सकते हैं। कुंडली टू कुंडली वेरी करेगा, फिर से कह रहे हैं एकदम से कंक्लूजन पे मत जंप करें। बट जैसे फॉर एग्जांपल आठवां भाव टैक्स का होता है, तो जो लोग टैक्स इवेजन करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, पैसे का गबन घोटाला करते हैं, स्कैम करते हैं, आठवां भाव स्कैंडल और स्कैम का भी होता है। तो गुरु आठवें भाव में इस तरीके के रिजल्ट दे सकता है कि भाई कोई भी आ, अपनी पावर का अब्यूज कर रहा है, that is eighth house bad Jupiter can give it. Other combinations में भी हो सकता है, बट आठवें भाव की बात हो रही है तो यहाँ पॉसिबल है। इसके अलावा भय बहुत पैदा करेगा, क्योंकि अच्छा गुरु भय को काट देता है, खराब गुरु भय को और बढ़ा देगा। केतु वगैरह होंगे, बुध वगैरह कमजोर होंगे, और और बढ़ता जाएगा। डेथ एंग्जाइटी भयंकर होती है, फियर ऑफ गॉड तो होता है, विश्वास नहीं होता भगवान में, फेथ नहीं होता, खाली भय होता है। इसके अलावा गिल्टी कॉन्शियंस बहुत होता है। आप जिंदगी में गलत जो गलतियां करते हैं या किसी को नुकसान पहुंचाते हैं, उसका एक वक्त पे जीवन में कभी ना कभी उम्र पर पछतावा भयंकर देता है, वो आपको अंदर से खाएगा, अंदर से खाए। It guilty conscience eats you from inside. And ये व्यक्ति के भीतर क्या पैदा करता है? आत्मघृणा, सेल्फ लोदिंग, और दूसरा भयंकर पछतावा। ये जो चीज़ें हैं ये भी गुरु अष्टम में देता है। एडिक्शंस दे सकता है, कुंडली में योग होने चाहिए ऑब्वियसली, बट किसी भी प्रकार के एडिक्शंस हैं, ड्रिंकिंग के, स्मोकिंग के, गैम्बलिंग के, सेक्स एडिक्शन है, एनीथिंग कैन बी सीन। आठवां भाव क्या होता है? सेक्सुअल परवर्जन्स भी दे सकता है। अगर गुरु शुभ है तो ये नहीं देगा, उसमें फिर को होता है सेक्सुअल कंट्रोल देता है। बट अगर वीक है, मंगल शुक्र राहु ये सब अगर ज़्यादा पीड़ित हो रखे हैं उसको, तो कंडीशन क्या होगी? It can raise the part of sexuality desires and can create sexual perversions. ठीक है, विकृत जो एक अभिव्यक्तियाँ होती हैं सेक्सुअलिटी की, वो देखने मिलती हैं। इसके अलावा जैसा मैंने कहा किसी भी एरिया को नुकसान पहुंचा सकता है जीवन में, वो कुंडली टू कुंडली वेरी करेगा। तो वो क्योंकि आठवां भाव आ, ये लॉसेस का है, ट्रांसफॉर्मेशंस का है, इनस्टेबिलिटी का है, किसी भी तरीके की दुर्घटना का है, तो वो किसी भी जीवन के क्षेत्र को नुकसान पहुंचाने की ताकत रखेगा। ये कुंडली टू कुंडली निर्भर करता है। अब वो करियर हो सकता है, पैसा हो सकता है, यानी फाइनेंसेस हो सकते हैं, लोन्स डेट्स दे सकता है, करियर के अलावा एजुकेशन में प्रॉब्लम्स हैं, मैरिज के लिए खास तौर से महिलाओं के केस में तो बहुत ही निगेटिव निगेटिव सिचुएशन होती है कि it is really negative situation for marriage. अगर वो अशुभ हो गया तो अच्छा है तो बात अलग है, पर अगर ख़राब है तो कंडीशन क्या होगी कि it is extremely malefic for marriage, particularly for females. या तो शादी चलती नहीं किसी भी वजह से ख़त्म हो जाएगी, या होती ही नहीं है, या होती भी है तो उसमें जो आपका हस्बैंड है उसकी हेल्थ वगैरह को, आयु को ख़त्म करने लग जाता है। डिपेंड करता है क्या क्या उसने कॉम्बिनेशंस बनाए हैं। तो it is negative for marriage and relationships. Child birth में प्रॉब्लम्स दे सकता है, अगर वो बच्चों के लिए जिम्मेदार है तो बच्चे होने में मुसीबत होती है, या बच्चों से संबंध अच्छे नहीं रहते, या बच्चों को कोई कष्ट रह सकता है, और हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, कोई भी जेनेटिक प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, कोई भी एक्सीडेंट, इंजरी, सर्जरी के योग बनाता है। अगर वो भयंकर मारकेश है तो मृत्यु के योग भी बनाएगा। कुंडली टू कुंडली एनालाइज करना पड़ता है। और बृहस्पति भाग्य का कारक है। पहले भी ये बोल चुका हूँ कि गुरु अगर कमज़ोर पड़ा बाकी ग्रह जो है कुछ नहीं कर पाते हैं, क्योंकि गुरु के पास ही एक शक्ति होती है जो बाकी ग्रहों के नकारात्मकता को कम कर सकता है। अगर वो खुद ही कमज़ोर पड़ गया तो नकारात्मकता को कोई कम करने वाला कुंडली में बचा नहीं है। तो यहाँ पे ये बात रहती है भाग्य साथ नहीं देता। तो अगर नवम भाव भी वीक है, लग्नेश वीक है, तो क्या होगा? वीक हॉरोस्कोप, यानी स्ट्रगल्स, डिले, चैलेंजेस बढ़ते रहते हैं, कभी सुलटते नहीं हैं, एक के बाद एक नई मुसीबतें बनी रहती हैं। हमेशा लाइफ जो है एक ज़्यादातर जो है वो सफरिंग में बीत रही है, इनस्टेबिलिटी में बीत रही है, कॉम्प्लिकेशंस में बीत रही है। भाग्य जो है थोड़े समय के साथ दिया भी तो अंततः एक स्टेबिलिटी तक नहीं पहुंचने देगा। तो ये गुरु के कमज़ोर लक्षण है। और रिकवरी ईजी नहीं होती। जो भी प्रॉब्लम्स जिस भी केस जिस भी तरीके की वो दे, शत्रुओं से प्रॉब्लम्स है, कोर्ट केसेस हैं, जो भी मैंने बोला, it can vary from kundali to kundali, but recovery में मुसीबत होती है। तो that is eighth house negative Jupiter. तो यहाँ पे ये बात ध्यान रखना है कि अब इसके ऊपर मैंने देखिए कमज़ोर बृहस्पति को कैसे सुधारा जाए उसके उपाय के ऊपर वीडियो भी बनाया, आप उसको देख सकते हो, उसका लिंक कार्ड सेक्शन में ऊपर दिखाया जा रहा है। बाकी आज हमने जो विस्तार से चर्चा की वो यही है कि भाई बृहस्पति एक भाव में बैठ के कितनी उसके पास ताकत होती है, वेरिएशन होते हैं कि वो अच्छे रिजल्ट्स भी दे सकता है और ख़राब रिजल्ट्स भी दे सकता है। उम्मीद है आप समझ पाए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी के लिए मेरी website, Facebook page, Instagram पर जा सकते हैं, इनके लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। यदि आप कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ऊपर उसका कार्ड सेक्शन में लिंक दिखाया जा रहा है और नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अन्यथा आपसे अगली वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार, धन्यवाद।